हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Study Team में। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं। और आज की क्लास में SSC GD 2019 का हिंदी का जो क्वेश्चन था उसको हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि दिए गए दिए गए शब्द चोर का वर्ण विच्छेदन करें। ठीक है, तो हमको चोर का वर्ण विच्छेदन करना है। तो पहला ऑप्शन है चोर प्लस ओ प्लस आधा र और प्लस अ। दूसरा है आधा च प्लस ओ प्लस आधा र प्लस अ। तीसरा है आधा च प्लस और और चौथा है चो प्लस र। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा हमारा? तो चोर का चोर का हम वर्ण विच्छेद विच्छेदन करेंगे तो क्या होगा? आधा च प्लस ओ प्लस आधा र और अ। ठीक है, तो इसे हमारा दूसरा ऑप्शन सही होगा। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। अगला है दो नंबर, रिपु शब्द रिपु शब्द का सही विलोम शब्द बताइए। ठीक है, हमको बताना है कि रिपु का सही विलोम शब्द कौन होगा। तो हमारा पहला ऑप्शन है बैरी, दूसरा है चमू, तीसरा है मित्र, चौथा है धनवा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? सबसे पहले देखते हैं रिपु माने होता क्या है, रिपु का अर्थ क्या होता है। तो रिपु मतलब होता है हमारा दुश्मन। ठीक है, रिपु मतलब होता है दुश्मन। तो दुश्मन का विलोम शब्द क्या होगा? तो उसका होगा मित्र। ऑप्शन नंबर तीन हमारा, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही होगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला है दिए गए प्रश्न में पत्रावली शब्द का सही संधि विच्छेद। ठीक है, हमको बताना है कि पत्रावली का संधि विच्छेद क्या होगा। तो पहला ऑप्शन है पत्राधन अवली, दूसरा है पात्र धन अवली, तीसरा है पत्र धन वली और चौथा है पत्र धन अवली। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो पत्रावली का संधि विच्छेद होगा हमारा पत्र धन अवली। ठीक है, तो इसमें क्या हो रहा है, तो यहाँ अ और क्या है, अ मिलके क्या बन रहा है, आ बन रहा है। ठीक है, तो ये ऑप्शन नंबर चार होगा हमारा सही। चलिए अगला देखते हैं हम। अगला है मात्राएं कितने प्रकार की होती हैं। ठीक है, मात्राएं कितने प्रकार की होती हैं हमको बताना है। पहला ऑप्शन है दो, दूसरा है तीन, तीसरा है पाँच और चौथा है सात। तो मात्राएं कितने प्रकार की होती हैं कमेंट करके ज़रूर बताइए इसका आंसर। तो चलिए, मात्राएं होती हैं तीन प्रकार की। ऑप्शन नंबर दो हमारा सही होगा। कौन कौन सी मात्राएं होती हैं? तो पहला होगा ह्रस्व, दूसरा दीर्घ ठीक है, और तीसरा प्लुत। ठीक है, ह्रस्व में कौन से आते हैं? अ, ई और छोटा उ। और दीर्घ में आ, बड़ी ई, बड़ा उ, ए, ऐ, ओ और औ, ये सब दीर्घ में आते हैं। और प्लुत में, प्लुत में आता है अंग और अ। ठीक है, तो ये हो गए हमारी तीन मात्राएं। चलिए अगला देखते हैं हम। अगला है, दिए गए प्रश्न में कमल शब्द का सही पर्यायवाची होगा। ठीक है, हमको बताना है कि कमल का पर्यायवाची क्या होता है। तो पहला ऑप्शन है हमारा अरविंद, दूसरा है अंशु, तीसरा है अचल और चौथा है वारिद। ठीक है, तो कमल का पर्यायवाची क्या होता है? तो कमल का पर्यायवाची होगा हमारा ऑप्शन नंबर पहला अरविंद। ठीक है, तो कमल का और पर्यायवाची क्या होता है इसको देखते हैं, सरसिज। ठीक है, फिर अंबुज और फिर होता है अरविंद। ये होता है हमारा कमल का पर्यायवाची। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं हम। अगला है हमारा दिए गए वाक्यांश के लिए एक शब्द चुने। ठीक है, तो वाक्यांश क्या है? जो मोक्ष चाहता हो। ठीक है, जो मोक्ष चाहता हो उसे हम क्या कहते हैं? पहला ऑप्शन है मुमुक्षु, दूसरा है मोक्षालु, तीसरा है मोक्ष प्रिया, चौथा है अमोक्षीय। तो जो मोक्ष चाहता है उसे हम क्या बोलते हैं? तो जो मोक्ष चाहता है उसे हम मुमुक्षु बोलते हैं। ऑप्शन नंबर पहला हमारा सही होगा। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। अगला है दिए गए शब्द का विलोम चुने। ठीक है, तो क्या है? यश का हमको विलोम बताना है कि यश का विलोम क्या होगा। तो हमारा पहला ऑप्शन है नीरस, दूसरा है अपयश, तीसरा है नीरव और चौथा है सुयश। ठीक है, तो यश का क्या होगा? तो यश का विलोम होगा हमारा अपयश। ठीक है, ऑप्शन नंबर दो हमारा सही होगा। चलिए अगला देखते हैं हम। अगला है दिए गए वाक्य का वह भाग ज्ञात करें जिसमें कोई त्रुटि है। ठीक है, तो हमको वो देखना है कि किसमें त्रुटि है। ठीक है, तो वाक्य क्या है? मोहन ने रुपयों का प्रबंध अपनी पत्नी की गहने बेचने कर दिया, बेचकर किया। ठीक है, मोहन ने वह रुपयों का प्रबंध अपनी पत्नी की गहने बेचकर किया।
तो हमको बताना है कि इसमें कहाँ पे त्रुटि है। पहला ऑप्शन है रुपयों का प्रबंध, दूसरा है अपनी पत्नी की गहने, तीसरा है बेचकर किया और चौथा है मोहन ने। तो यहाँ पे कहाँ त्रुटि है? तो मोहन ने रुपयों का प्रबंध अपनी पत्नी की गहने बेचकर किया, यहाँ पे ये गलत है, यहाँ की नहीं होगा, पत्नी के गहने बेचकर किया, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा हमारा? ऑप्शन नंबर दो हमारा सही होगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं हम। अगला है दिए गए शब्द का विलोम चुने, ठीक है। तो हमको बताना है योग्य का विलोम क्या होगा। पहला ऑप्शन है मूर्ख, दूसरा है अयोग्य, तीसरा है सुयोग्य और चौथा है सौभाग्य। तो योग्य का विलोम क्या होगा? तो योग्य का विलोम होगा अयोग्य, ठीक है। दो नंबर हमारा सही होगा। चलिए अगला देखते हैं हम। अगला है दिए गए वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें, ठीक है। तो वाक्य क्या है? वाक्य है शीला मेरी बहन है, वह बच्चों के साथ खेल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे रेखांकित है, इसके स्थान पे सबसे उपयुक्त तो विकल्प का हमको चयन करना है जिससे को हम इससे बदल सकें। तो पहला ऑप्शन है बच्चों के साथ खेल रही है, दूसरा है बच्चों के साथ खेल रहे हैं, तीसरा है बच्चों को साथ खेल रही है, तीस चौथा है बच्चों से साथ खेल रही है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो हम फिर से पढ़ते हैं, शीला मेरी बहन है, वह बच्चों के साथ खेल रही है, ठीक है। यहाँ रहा है, यहाँ पे क्या होगा? रही है, ठीक है। तो इसके अनुसार कौन सा ऑप्शन सही होगा हमारा? तो हमारा पहला नंबर ऑप्शन सही होगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं हम। अगला है सही वर्तनीय वाले शब्द का चयन करें, ठीक है। हमको बताना है कि चारों ऑप्शन में से वर्तनीय रूप से शुद्ध कौन सा है। पहला है सौ का कुल, ठीक है। दूसरा है शोकाकुल, तीसरा है शोक शोक कुल, चौथा है शौक कुल। तो ठीक है, तो शोकाकुल कैसे शुद्ध लिखा जाता है? तो होगा उसका शोकाकुल। ऑप्शन नंबर दो हमारा सही होगा, ठीक है। पहला गलत है, दूसरा सही है, तीसरा गलत है, चौथा भी गलत है। दो नंबर हमारा सही होगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला है सही वर्तनी वाले शब्द का चयन करें, ठीक है। हमको इसमें बताना है कि कौन सा विकल्प वर्तनीय रूप से शुद्ध है।
तो चलिए देखते हैं। पहला ऑप्शन है मौखिक, दूसरा है मौखिक, तीसरा है मौखी, चौथा है मौखिक। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? मौखिक कैसे शुद्ध लिखा जाता है? तो मौखिक, ठीक है, ऐसे शुद्ध होता है। ऑप्शन नंबर दो हमारा सही होगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला है रिक्त स्थान को भरने के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें। ठीक है, तो क्या है, मेरी बस डैश डैश गई थी। ठीक है, तो यहाँ हमको बताना है कि क्या भरा जाएगा। तो हमारा ऑप्शन है छूट, दूसरा सो, तीसरा मर, चौथा उड़। तो मेरी बस क्या थी? मेरी बस होगी हमारा यहाँ पे मेरी बस छूट गई। ऑप्शन नंबर एक हमारा सही होगा। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं हम। अगला है रिक्त स्थान को भरने के लिए सबसे उपयुक्त का उपयुक्त शब्द का चयन करें। आकाश में डैश डैश चमक रहा है। ठीक है, तो आकाश में क्या चमकता है? तो हमारा पहला ऑप्शन है तारा, दूसरा सोना, तीसरा बादल और चौथा चांदी। तो सबसे उपयुक्त वाक्य कौन सा होगा शब्द? तो हमारा होगा आकाश में तारे, आकाश में तारा चमक रहा है। ठीक है, ऑप्शन नंबर एक हमारा सही होगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला, निम्नलिखित में से उस विकल्प का चयन करें जो अंग ढीला होना मुहावरे का अर्थ व्यक्त करता है। ठीक है, तो अंग ढीला होना मुहावरे का सबसे उपयुक्त अर्थ क्या होगा? तो पहला ऑप्शन है दुखी होना, दूसरा है निराश होना, तीसरा है अत्यधिक थक जाना, चौथा है हार जाना। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? अंग अंग ढीला होना मुहावरे का अर्थ होता है अत्यधिक थक जाना। ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही होगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला है दिए गए वाक्य वाक्यांश के लिए एक शब्द चुनिए। ठीक है, तो वाक्यांश है जो जन्म से अंधा हो उसे हम क्या कहते हैं, वो हमको बताना है। तो हमारा पहला ऑप्शन है जन्मांध, दूसरा कृपांध, तीसरा अंधभक्त, चौथा है दुष्ट। तो जो जन्म से अंधा हो उसे हम क्या बोलते हैं? उसे हम जन्मांध बोलते हैं। ऑप्शन नंबर पहला हमारा सही होगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला है दिए गए वाक्य का वह भाग याद करें जिसमें कोई त्रुटि है। ठीक है, हमको वहाँ वो बताना है कि कहाँ पे वाक्य में कहाँ पे त्रुटि है। तो क्या है वाक्य? आजकल तापमान में तेजी से परिवर्तन हो रही है। ठीक है, तो ऑप्शन पहले देख लेते हैं। ऑप्शन है परिवर्तन हो रही है, दूसरा है तापमान में, तीसरा आजकल और चौथा तेजी से। तो चलिए पढ़ते हैं फिर से। आजकल तापमान में तेजी से परिवर्तन हो रही है। ठीक है, तो कहाँ यहाँ पे त्रुटि है? तो तापमान में तेजी से परिवर्तन हो रहा है। ठीक है, यहाँ पे रहा होगा।
हो रही है, यहाँ पे त्रुटि है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसके अनुसार? तो हमारा पहला नंबर ऑप्शन सही होगा। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। अगला है रिक्त स्थान को भरने के लिए सबसे उपयुक्त शब्द का चयन करें। तो चलिए पढ़ते हैं। बसंत पंचमी के दिन देवी से की जाती है। ठीक है, क्या है यहाँ पे की नहीं होगा, बसंत पंचमी के दिन देवी से जाती है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा, इसमें क्या भरा जाएगा? तो पहला है पूजा, दूसरा आवाहन, तीसरा प्रार्थना, चौथा प्रसन्नता। तो कौन सा सही होगा हमारा? तो बसंत पंचमी के दिन देवी से क्या की जाती है? तो प्रार्थना की जाती है। ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही होगा। चलिए अगला देखते हैं हम। अगला है दिए गए शब्द में पर्यायवाची शब्द का चयन करें। ठीक है, हमको बताना है कि अर्जुन का पर्यायवाची इसमें से कौन सा होगा। ठीक है, तो पहला ऑप्शन है जगदीश, दूसरा है शमशीर, तीसरा है धनंजय, चौथा है गोविंद। तो अर्जुन का पर्यायवाची कौन सा होगा? तो अर्जुन का पर्यायवाची होगा धनंजय। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर तीन हमारा सही होगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला है दिए गए वाक्य वाक्य में रेखांकित खंड को प्रतिस्थापित करने के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन करें। ठीक है, तो चलिए पढ़ते हैं हम। यहाँ पे रेखांकित बहुत छूट गया है, यहाँ पे करना के नीचे रेखांकित होगा। तो क्या है, कन्या की सुपात्रता का मापदंड केवल दहेज के रूप में रूप से तय करना करना जाने लगा है। ठीक है, कन्या की सुपात्रता का मापदंड केवल दहेज के स्वरूप से तय करना जाने लगा है। तो हमको यहाँ क्या रेखांकित जो बात जगह है उसको किस के कौन से विकल्प से हम प्रतिस्थापित करेंगे। चलिए विकल्प देख लेते हैं। स्वरूप से तय करने जाने लगे हैं, दूसरा है स्वरूप से तय किया जाने लगा है, तीसरा है स्वरूप से तय करने जाने लगे हैं और चौथा है स्वरूप से तय हुआ जाने लगा है। तो यहाँ पे क्या होगा, कन्या की सुपात्रता का मापदंड केवल दहेज के स्वरूप से तय किया जाने लगा है। ठीक है, यहाँ पे क्या होगा, किया जाने लगा। तो इसके अनुसार कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो इसके अनुसार ऑप्शन नंबर दो हमारा सही होगा। ठीक है, चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।